नमस्कार, livelagatar देख रहे हैं आप और मैं शिवेंद्र। प्रदेश भर के crime अपडेट्स के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। आज प्रदेश में कौन से वारदात प्रमुख रही, कौन सी घटनाएँ प्रमुख रहीं, इस बारे में जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी सौरभ मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं आज दिन भर की प्रमुख crime से जुड़ी घटनाएँ। जी सौरभ।
देखिए अतुल, आज राज्य भर में कई आपराधिक घटनाएँ हुई जिनमें ये घटनाएँ प्रमुख हैं। सबसे पहले हेमंत सरकार गिराने के खिलाफ साजिश के मामले में अगर स्पेशल ब्रांच और ज़्यादा अलर्ट रहती तो महाराष्ट्र के रहने वाले चारों आरोपी नहीं भाग पाते। दूसरी घटना है कि बीते मंगलवार को रांची के कांके थाना क्षेत्र में एक युवक का शव बरामद हुआ था। इस मामले में रांची पुलिस की टीम ने कार्रवाई करते हुए तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। हत्या के पीछे वजह यह था कि आपसी विवाद के दौरान ही अजय मुंडा की हत्या कर दी गई थी। सबसे प्रमुख मामला यह है कि लातेहार के मनिका में करंट लगने से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। धनबाद के जज उत्तम आनंद को टक्कर मारने वाला ऑटो बरामद हुआ और पुलिस ने दो आरोपी को गिरफ्तार भी किया है। बाबूलाल के सलाहकार सुनील तिवारी ने चरित्र हनन करने पर कारोबारी को लीगल नोटिस भेजा है। धनबाद के जज मौत के मामले में पुलिस मुख्यालय ने एडीजी संजय लाटकर के नेतृत्व में SIT टीम का गठन किया है। शहर के चौक चौराहे पर भैरव के होर्डिंग और पोस्टर देख सरना समाज के लोग भड़क गए और इसे हटाने को लेकर विरोध करने लगे, जिसके बाद पुलिस ने पोस्टर बैनर को हटाया, तब मामला शांत हुआ। बोकारो के कोऑपरेटिव कॉलोनी में बीजेपी नेता के भाई पर अपराधियों ने गोली चलाई, लेकिन इस गोलीबारी में कोई भी हताहत की घटना नहीं हुई।
तो ये थी crime से जुड़ी आज की प्रमुख घटनाएँ। इन खबरों पर अधिक जानकारी के लिए आप इन खबरों को लगातार डॉट इन पर भी पढ़ सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन खबरों का लिंक अवेलेबल है। जुड़े रहिए livelagatar के साथ। नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।